नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है, रूस का जो मिसाइल प्रोग्राम है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा लीथल और एडवांस माना जाता है। इसी मिसाइल प्रोग्राम के ज़रिए जो रूस है वो अमेरिका जैसी महाशक्ति को टक्कर देता है। चाहे इस मिसाइल प्रोग्राम के ज़रिए जिरकॉन जैसी हाइपरसोनिक मिसाइल, एवनगार्ड, किंजल बनाना हो, साथ में जो हमेशा जो मिसाइल आकाश में अंतरिक्ष में उड़ती रहे उस मिसाइल के प्रोग्राम को अंजाम देना हो। रूस ने इस मिसाइल प्रोग्राम के जरिए ही अपने सबसे बड़े प्रतिद्वंद्वी यानी कि अमेरिका पर अब तक एज बनाकर रखी है। लेकिन वहीं पर आज भारत का जो मिसाइल प्रोग्राम है वो भी भारत ने एक नेक्स्ट लेवल पर खड़ा कर दिया है। आपको पता है कि भारत आज की तारीख में एक से बढ़कर एक मिसाइलें बना रहा है। हालांकि रूस से हम आगे नहीं है, ये हम मानते हैं, लेकिन फिर भी भारत का जो मिसाइल प्रोग्राम है वो रूस से पीछे भी नहीं है, ये बात भी आप सबको माननी पड़ेगी। लेकिन इसी मिसाइल प्रोग्राम से निकली दो सबसे ज़्यादा लंबी दूरी की और साथ में सबसे ज़्यादा हैवी कैटेगरी की मिसाइलों का हम इस वीडियो में कंपैरिजन करने वाले हैं। यानी कि इसमें हम करेंगे हैवी कैटेगरी की Surya versus R-36 missile का कंपैरिजन। लेकिन उससे पहले मैं आपको दो गुड न्यूज़ देना चाहता हूं। तो दो-, देखिए दोस्तों, भारत ने पृथ्वी टू का सफल परीक्षण किया है। उड़ीसा से जो यूजर ट्रायल इसका लिया गया था तो उसमें एक, इसने एकदम पिन पॉइंट जो हमला किया है। वहीं पर अगली खबर आ जाती है, भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 5.8 अरब डॉलर से बढ़कर पाँच सौ इक्यावन पॉइंट पाँच बिलियन यूएस डॉलर हो गया है और ये लाइफ टाइम हाई पर है। तो दोस्तों, इस पर आपका क्या कहना है? जो भारत का विदेशी मुद्रा भंडार है, pakistan का तो मतलब टोटल इतना विदेशी मुद्रा भंडार होता है जितना भारत का एक वीक या दो वीक में बढ़ जाता है, और ये एक वीक में 5.8 डॉलर बढ़ा है। तो चलिए दोस्तों, अब हम अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं Surya missile की। तो देखिए, ये एक Icbm missile है, यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। ये एक द्वीप से दूसरे द्वीप तक हमला करने में सक्षम है और इसे इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से यूज़ किया जाएगा। इसे डिज़ाइन किया गया है डीआरडीओ की तरफ से और मैन्युफैक्चरिंग इसकी भारत डायनेमिक्स करेगी। और जो इसका वेट होगा वो होगा सत्तर हज़ार किलोग्राम। वॉरहेड, तो देखिए ये न्यूक्लियर जो कैपेबल मिसाइल होगी तो ये अपने साथ न्यूक्लियर पेलोड को कैरी कर सकेगी और ये Mirv कैपेबल भी मिसाइल होगी, मल्टीपल इंडिपेंडेंट री एंट्री व्हीकल। तो दोस्तों, इसमें एक से ज़्यादा वॉरहेड भारत बड़ी आसानी से लगा सकेगा, तो इससे ये एक से ज़्यादा टारगेट को हिट कर सकेगी। और वॉरहेड का वेट की बात करें तो देखिए दोस्तों, ये 750 किलो टन के वॉरहेड अपने साथ कैरी कर सकती है और साथ में 4 से 5 मेगाटन का भी अपने साथ जो वेट है उसे कैरी कर सकती है। और प्रो प्लांट की बात करें तो, तो इसमें फर्स्ट और सेकंड तो सॉलिड फ्यूल और साथ में थर्ड जो होता है वो लिक्विड फ्यूल होता है, तो इसे बड़ी आसानी से इससे स्पीड और रेंज देता है। तो रेंज की बात करें तो 12,000 से 16,000 किलोमीटर की ये मिसाइल होने वाली है और भारत इतनी मिसाइल, इतनी लंबी दूरी की मिसाइल बनाने में भी सक्षम है। लेकिन बहुत से लोगों का ये भी क्वेश्चन है कि भारत इसे टेस्ट क्यों नहीं कर रहा है, अगर भारत ने बना लिया है तो उसका भी मैं आपको जो लास्ट में जवाब दूंगा। और इसकी स्पीड 27 मैक है और लेंथ है इसकी 40 मीटर और डायमीटर है 1.1 मीटर। तो वहीं पर हम बात कर लेते हैं इसके पूरे डायग्राम की। तो देखिए दोस्तों, ये एक हैवी कैटेगरी की मिसाइल है, बहुत ही लेंथी और बड़ी मिसाइल है, बहुत सारा वेट अपने साथ कैरी कर सकती है, ये एक छोटे देश को बड़ी आसानी से तबाह कर सकती है। तो वहीं पर हम बात कर लेते हैं रशिया की R-36 Missile के बारे में। इसकी ये हमेशा से एक चर्चा का विषय बना रहा है और क्योंकि ये बहुत बड़ी मिसाइल है तो ऐसे में हैवी कैटेगरी की मिसाइल है और जो नाटो है वो भी इससे बहुत ज़्यादा खौफ खाता था। लेकिन आज की तारीख में रशिया ने एक से बढ़कर एक मिसाइलें बना ली है, लेकिन फिर भी R-36 का जो रुतबा है उसकी मिसाइल प्रोग्राम में वो आज भी एक अलग लेवल का है। तो दोस्तों ये एक हैवी कैटेगरी की Icbm है, यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल ये भी है और इसे स्ट्रेटेजिक मिसाइल ट्रूप्स की तरफ से इस्तेमाल किया जाता है जो रशिया के हैं और डिज़ाइन इसे किया गया है यूजोनी डिज़ाइन ऑफिस की तरफ से और मैन्युफैक्चरिंग इसकी यूजेनी मशीन बिल्डिंग करती है। तो वहीं पर हम बात करें इसकी मास की, तो देखिए दोस्तों ये Surya missile से 3 टाइम ज़्यादा भारी है, यानी कि 2,09,600 किलोग्राम की ये हैवी कैटेगरी की मिसाइल है। तो वहीं पर हमारी सूर्य केवल 70,000 किलोग्राम की मिसाइल है। और वॉरहेड की बात करें तो ये अपने साथ स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर पेलोड को कैरी सक-, कर सकती है और Mirv कैपेबल ये भी मिसाइल है। जो Mirv है उसमें दोनों मिसाइल बराबर हैं, दोनों में 10 से 12 जो छोटे पेलोड होते हैं उनको लगा सकते हैं। और वॉरहेड की बात करें तो देखिए दोस्तों वॉरहेड का जो वजन है इसमें भी 750 किलो टन है, लेकिन ये तो Surya missile के बराबर है, लेकिन ये अपने साथ 18 से 25 मेगाटन का जो न्यूक्लियर पेलोड है उसे कैरी कर सकती है। आप जो तस्वीर मैंने दिखाई है इसमें भी देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा ये पेलोड कैरी कर सकती है, कितना किससे धमाका होता है। और रेंज है इसकी 10,200 किलोमीटर से 16,000 किलोमीटर तक और स्पीड है इसकी 24 प्लस मैक और लेंथ है इसकी 32.2 मीटर और डायमीटर है 3.5 मीटर। R-36 दुनिया की लॉन्ग रेंज और बहुत ज़्यादा पेलोड को कैरी करने वाली मिसाइलों में से एक है। अगर साइज़ को ना देखा जाए तो भारत की जो Surya missile है वो लगभग पेलोड के मामले में और स्पीड और रेंज के मामले में इसको पूरी तरह से कांटे की टक्कर देती है। लेकिन साथ ही रेंज में भी जो भारत की मिसाइल है वो 12,000 से 16,000 किलोमीटर है, दोनों Mirv कैपेबल है, तो दोनों में जो मुकाबला है वो तो टक्कर का है। लेकिन वहीं पर जो रशिया की ये मिसाइल है ये बहुत ज़्यादा पुरानी हो चुकी है, जबकि भारत की Surya missile लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से बनी होगी। हालांकि रशिया भी इसमें अपग्रेड करता रहता है और उसकी जो टेक्नोलॉजी है वो भारत से थोड़ी एडवांस है, ये आपको मानना पड़ेगा, लेकिन भारत पीछे नहीं है। लेकिन अब बहुत सारे लोगों का ये सवाल रहता है कि अगर भारत ने इस मिसाइल को बना लिया है, अगर भारत के पास ये मिसाइल प्रोग्राम है तो भारत इसे सबसे पहले रिवील क्यों नहीं करता है, और साथ ही अगर भारत ने बना लिया है तो इसे टेस्ट क्यों नहीं करता है। तो देखिए दोस्तों बात सही है, क्योंकि लोग मानते हैं कि इस समय जो चाइना के खिलाफ बहुत ज़्यादा दुनिया में माहौल है, ऐसे में जो अगर भारत किसी भी हथियार का टेस्ट कर रहा है तो जो यूरोपियन देश है और अमेरिका है वे भारत का खुलकर समर्थन कर रहे हैं। लेकिन अगर लगभग दुनिया का हर देश चाइना को बचाने को इस समय बैठा है, लेकिन अगर इसी समय भारत अपनी जो वीटो पावर है और साथ में एनएसजी ग्रुप है और जो यूरोपियन देश और अमेरिका है उनके साथ फ्री ट्रेड भी भारत चाहता है और ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी भी भारत इन देशों से चाहता है। तो ऐसे में अगर भारत इन तक मार करने वाली हथियारों का टेस्ट करेगा, और भारत के पास बहुत से ऐसे हथियार हैं जिसे भारत ने अभी तक टेस्ट नहीं किया है, तो अगर इनका टेस्ट भारत कर देता है तो ऐसे में इस बात की क्या गारंटी है कि यूरोपियन यूनियन भारत से डरकर भारत से प्रतिबंध ना लगाएंगे। तो दोस्तों ये एक बड़ा कारण है कि भारत इन्हीं कारणों की वजह से Surya missile को ना तो कभी रिवील करता है। हालांकि जो पब्लिक डोमेन में डीआरडीओ की तरफ से इसके ऊपर खबरें कई बार भी लीक हुई है और दुनिया का हर रक्षा विशेषज्ञ यही मानता है कि भारत के पास कैपेबिलिटीज़ के साथ ये मिसाइल प्रोग्राम भी है कि भारत 16,000 किलोमीटर तक दूर मार करने वाली मिसाइल को बना सकता है। तो दोस्तों इन सब कारणों की वजह से, क्योंकि भारत में बहुत सारे ग्रुप्स हैं, बहुत सारे फ्री ट्रेड हैं और एग्रीमेंट्स हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो भारत यूरोपियन यूनियन और अमेरिका और दूसरे देशों से चाहता है, तो ऐसे में भारत अपने खिलाफ माहौल नहीं बनाना चाहता है, ये भी बड़ा कारण है। और भारत, मान लीजिए भारत को आने वाले 2 से 3 या 5 सालों में ये सब खूबियाँ हासिल, मतलब कि जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है और भारत की इकोनॉमी भी अच्छी हो जाती है और टेक्नोलॉजी भी भारत के पास पूरी आ जाती है आने वाले समय में हथियारों की, तो फिर भारत जैसे टेस्ट कर सकता है, क्योंकि उस समय भारत के पास वीटो पावर भी होगी, एनएसजी में जो सदस्यता है वो भी होगी, भारत के पास उस समय हर एक चीज़ होगी जो एक टेस्ट, बड़े हथियार को टेस्ट करने के लिए ज़रूरी होती है। तो इसी कारण से भारत अपने इन हथियारों को टेस्ट नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।